Hello guys and once again welcome to WsCube Tech, myself Bhagirath Giri और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं MongoDB के बारे में। तो गाइस MongoDB क्या है, कैसे वर्क करता है और किस तरीके से MongoDB आपको हेल्प कर सकता है आपके डेवलपमेंट करियर में, वेब डेवलपमेंट करियर में, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में पता चल जाएगी। और MongoDB का एक रियल लाइफ एग्जांपल भी हम लोग देखने वाले हैं, तो वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिएगा। और चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले और देखते हैं MongoDB की डेफिनेशन को। तो MongoDB एक general purpose document based database है। डॉक्यूमेंट बेस्ड डेटाबेस का मतलब ये नो एसक्यूएल पे काम करता है और एक डिस्ट्रीब्यूटेड डेटाबेस है, मतलब आप मल्टीपल सोर्सेज से उस डेटाबेस को एक्सेस कर सकते हो। और ये जो बनाया जाता है, ये जो MongoDB है वो बनाया गया है मॉडर्न एप्लीकेशंस को डेवलप करने के लिए, जो हाई स्केलेबल बड़े एप्लीकेशंस होते हैं उनको डेवलप करने के लिए। और MongoDB जो है डेटा स्टोर करता है बीसन फॉर्मेट में। तो गाइस काफी बार आप लोगों ने ये सुना होगा MongoDB के बारे में कि MongoDB stores data in JSON like format. JSON like format जो है वो कौन है यहाँ पर, बीसन है। तो बीसन क्या है वो भी हम लोग देखने वाले हैं अभी। तो गाइस सबसे पहले देख लेते हैं एसक्यूएल और नो एसक्यूएल के बीच में डिफरेंस क्या है। तो एसक्यूएल यानी स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज एक रिलेशनल डेटाबेस को मैनेज करने की क्वेरी लैंग्वेज है। तो रिलेशनल डेटाबेस क्या होता है, ऐसा डेटाबेस जिसमें टेबल्स के फॉर्मेट में डेटा स्टोर किया जाता है, रोज और कॉलम्स के फॉर्मेट में डेटा स्टोर किया जाता है, जिसमें डेटा एक दूसरे के बीच में रिलेटेड होता है, डेटा कुछ रिलेशन शो करता है, वो रिलेशनल डेटाबेस होता है। और उसको मैनेज करने के लिए हम लोग यूज करते हैं एसक्यूएल को, यानी स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज को। But on the other hand जो नो एसक्यूएल होता है, no SQL is a non relational database query language. Okay, ये क्या है, एक ऐसी टाइप की लैंग्वेज है जिसमें नॉन रिलेशनल डेटाबेस को आप मैनेज करते हो, जहां पर स्कीमा या फिर आ, कोई भी टेबल का स्ट्रक्चर फिक्स्ड नहीं होता। आप एसक्यूएल में अगर बात करोगे तो एसक्यूएल में टेबल का एक स्कीमा बनाना पड़ता है, स्ट्रक्चर फिक्स होता है कि कितने डेटा को मैनेज करना है, कौन कौन सा डेटा आने वाला है, कौन सा कॉलम्स होने वाला है, ये सब कुछ फिक्स होता है। वेयर एज नॉन एसक्यूएल में या नो एसक्यूएल में ये सारी सारी चीजें फिक्स नहीं होती और इसी रीजन की वजह से नो एसक्यूएल को स्केल करना काफी ज्यादा आसान होता है। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस, तो रिलेशनल डेटाबेस में डेटा जो है वो टेबल के फॉर्मेट में स्टोर होता है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। वेयर एज यहाँ पर जो हमारा डेटा है नो नो एसक्यूएल में, वो डेटा स्टोर होता है डॉक्यूमेंट के फॉर्म में, यानी होमोजेनियस डेटा स्टोर होता है। होमोजेनियस डेटा का मतलब ये होता है कि जहां आपको फिक्स्ड पता ना हो कि डेटा किस किस टाइप का आने वाला है, वहां पर आप होमोजेनियस डेटा स्टोर करते हो। सपोज आप एक केस ले लेते हैं कि आप यूजर से उसका नाम, नंबर और ईमेल एड्रेस ले रहे हो, यानी नाम, कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल एड्रेस ले रहे हो, तो आपको जो एसक्यूएल है उसके अंदर आपको डिफाइन करके रखने पड़ेंगे तीन कॉलम की, नाम आएगा, ईमेल एड्रेस आएगा और हमारा क्या आने वाला है, कॉन्टैक्ट नंबर आने वाला है। वेयर एज नो एसक्यूएल में आपको पहले से डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, रन टाइम पे जो डेटा आ रहा है आप उसको मैनेज कर सकते हो।
नेक्स्ट बात करते हैं गाइस, तो एसक्यूएल प्रोग्रामिंग जो है उसको यूज किया जाता है किसके लिए, इंसर्ट, अपडेट, सिलेक्ट, डिलीट के लिए, यानी क्रूड ऑपरेशंस के लिए यूज किया जाता है। उनमें और भी चीजें की जा सकती है, ट्रिगर वगैरह आप बना सकते हो, बट जो आपका नो एसक्यूएल है, नो एसक्यूएल को जो यूज किया जाता है वो मोस्टली यूज किया जाता है जब आप बड़ा डेटा मैनेज करना चाहते हो, क्योंकि जब बहुत ज्यादा बड़ा डेटा मैनेज करना होगा तब जब आपका एसक्यूएल है यानी जो रिलेशनल डेटाबेस है वो वहाँ फेल हो जाएगा, क्योंकि उसकी स्पीड स्लो हो जाएगी और वो उतना फास्ट प्रोसेस नहीं कर पाएगा। तो जो नो एसक्यूएल है वो बड़ा डेटा मैनेज करने के लिए काम आता है, या रियल टाइम वेब एप्लीकेशंस जो होते हैं उनको मैनेज करने के लिए काम आता है। चलिए गाइस इसको एक एग्जांपल के साथ समझते हैं और मैं यहाँ पर आपको ब्राउजर पर लेके जाता हूँ। एक तरफ मैंने P H P my admin खोल रखा है, जो आपने अगर, अ, पी एच पी पे काम किया है तो, या फिर अगर आपने डेटाबेस को यूज़ किया है तो आपने देखा होगा अक्सर। और P H P my admin में मैं एक डेटाबेस में आया हूँ WsCube, और इस WsCube नाम के डेटाबेस में मैंने यूट्यूब वीडियोस नाम से एक टेबल बना रखी है, ओके। और ये यूट्यूब वीडियोस की टेबल को अगर मैं स्ट्रक्चर पे क्लिक करूँ तो आप देखोगे कि ये जो टेबल बनी हुई है ये उसके टेबल के डेटा टाइप्स रखे हुए हैं और कौन से टेबल का कौन सा डेटा टाइप होना है। और यहाँ ब्राउज पे मैं अगर क्लिक करूँ तो आप देख सकते हो कि एक यहाँ पर एंट्री डाली हुई है जिसमें, अ, वीडियो का टाइटल दिया है, वीडियो का सब्जेक्ट क्या है वो दिया है, वीडियो का टाइमिंग दिया है, वीडियो का स्टेटस और ट्रेनर का नाम दे रखा है। अब इसी चीज को हम लोग अगर मैनेज करना चाहते हैं, ये तो क्या हो गया, टेबुलर फॉर्मेट हो गया। अगर इसी चीज को MongoDB में मैनेज करना चाहते हैं या नो एसक्यूएल में मैनेज करना चाहते हैं तो कुछ इस तरीके से मैनेज होगा। देखिए ये जो आप देख रहे हो सामने कुछ इस टाइप से मैनेज होगा, जहां पर एक आईडी हो जाएगी, सेम वीडियो का टाइटल होगा, वीडियो का सब्जेक्ट होगा, वीडियो का टाइमिंग होगा, वीडियो स्टेटस होगा और वीडियो का जो ट्रेनर है उसका नाम होगा। अब रन टाइम पर अगर यहाँ पर कोई डेटा ऐड करने की जरूरत पड़ती है तो वो डेटा भी हम लोग सिंपली यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो सपोज मुझे कोई नया डेटा ऐड करना है, जैसे मैं यहाँ पर टेस्ट नाम से कोई डेटा ऐड करना चाहता हूँ और उसमें मैंने लिख दिया टेस्टिंग, ठीक है। तो रन टाइम पर मुझे अगर कोई डेटा ऐड करना था वो मैंने कर दिया और मैं सिंपली क्या करूंगा, यहाँ पर आकर अपडेट पर क्लिक करूंगा तो ये जो डेटा है वो अपडेट हो जाएगा, मतलब मेरी टेबल जो है वो अपडेट हो जाएगी। देखिए अभी यहाँ पर टेस्टिंग आ चुका है, मतलब मुझे रन टाइम पर जरूरत पड़ी तो मैंने एक नया डेटा ऐड कर दिया या नया कॉलम आप कह सकते हो ऐड कर दिया, बट वो यहाँ पर पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर जितने कॉलम्स फिक्स्ड है आप उतने ही यूज कर सकते हो। तो यहाँ स्ट्रक्चर फिक्स होता है, यहाँ स्ट्रक्चर फिक्स नहीं होता। तो जब आप एसक्यूएल या नो एसक्यूएल की बात करते हो तब जो टर्म्स होते हैं वो भी चेंज हो जाते हैं। तो कौन-कौन से टर्म्स कैसे रिकॉग्नाइज किए जाते हैं ये समझ लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले जो टेबल्स होते हैं, देखिए डेटाबेस का नाम तो डेटाबेस ही रहने वाला है, बट जो टेबल्स होते हैं उनको कहा जाता है यहाँ पर कलेक्शन, यानी नो एसक्यूएल में जो टेबल्स हैं उनको किस टाइम से किस नाम से रिप्रेजेंट किया जाता है, कलेक्शन नाम से। तो अब मैं अगर यहाँ पर आपको बताऊं तो ये था एसक्यूएल में टेबल, यानी यूट्यूब वीडियोस नाम की एक टेबल थी, वेरेज यहाँ पर क्या है WsCube नाम के डेटाबेस में ये क्या हो गया, एक कलेक्शन हो गया। ओके, देन जो हमारे रोज होते हैं वो यहाँ पर कहलाते हैं डॉक्यूमेंट, यानी नो एसक्यूएल में क्या कहलाते हैं, डॉक्यूमेंट्स कहलाते हैं। तो अब जब आपने ये एक पूरी पूरी रो बनाई थी, ये यहाँ पर क्या है, एक डॉक्यूमेंट है, तो ये एक पूरा पूरा डॉक्यूमेंट हो गया। ऑन द अदर हैंड सबसे लास्ट में जो हमारे कॉलम्स होते हैं वो यहाँ पर फील्ड्स कहलाते हैं। तो जितने भी कॉलम्स आप देख रहे हो यहाँ पर, जो ये कॉलम्स हैं वो इस केस में क्या कहलाएंगे, फील्ड्स कहलाएंगे। तो ये सारे के सारे क्या हैं, फील्ड्स हैं। तो ये जो नेम है वो भी चेंज हो जाते हैं जब आप एसक्यूएल से नो एसक्यूएल में आते हो, या फिर जब आप MongoDB को पढ़ोगे तब भी आपको काफ़ी बार ये चीज़ें सुनने को मिलेगी कि कलेक्शन में डॉक्यूमेंट स्टोर करना है या फिर कलेक्शन से डॉक्यूमेंट डिलीट करना है, कलेक्शन में डॉक्यूमेंट के अंदर जो फील्ड है उसको राइट करना है, रीड करना है, ये सारी चीज़ें आपको नो एसक्यूएल में सुनने को मिलती है, जो हम लोग एसक्यूएल में टेबल, रो और कॉलम्स के फॉर्मेट में समझते थे। तो नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं और समझते हैं कि हमारा जो MongoDB है वो डेटा को स्टोर करने के लिए जो टेक्नोलॉजी यूज करता है बीसन, वो एक्चुअली क्या है। तो गाइज बीसन से पहले जेसन आपको पता होना चाहिए, अगर आपने जावास्क्रिप्ट पे काम कर रखा है या फिर आपने किसी भी टेक्नोलॉजी पे काम कर रखा होगा तो भी आपको पता होगा कि जेसन जो है वो जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नोटेशन है और इसका जो काम है वो क्या है, एक डेटा को ट्रांसफर करने का। इसको समझते हैं हम लोग और अच्छे से। तो यहाँ पर हम लोग अलग अलग टाइप्स पे कंपैरिजन देखते हैं। तो JSON is a standard file format, ये क्या एक सिर्फ फाइल फॉर्मेट होता है, वेयर एज बीसन जो होता है वो जेसन का ही बाइनरी फॉर्मेट होता है। मतलब जब जेसन स्टोर होगा तो वो कैसे होगा, in the form of text store होगा, फाइल्स के अंदर टेक्स्ट जाएगा। वेयर एज जब बीसन स्टोर होगा तो वो जाएगा बाइनरी फॉर्मेट में। तो सबसे पहला तो ये हो गया। सेकंड, स्पीड की अगर बात करते हैं तो जेसन से अगर मुझे डेटा को रिट्राइव करना है तो कंपैरेटिवली उसकी स्पीड स्लो होती है, बिकॉज आप लोग क्या कर रहे हो, उसमें टेक्स्ट के थ्रू इटरेट कर रहे हो या टेक्स्ट में से आप फाइंडिंग कर रहे हो। वेयर एज हम लोग जब बीसन में डेटा को फाइंड करते हैं तो बीसन में डेटा जो है वो काफ़ी कंपैरेटिवली फास्ट हम लोग सर्च कर पाते हैं। तो ये दो रीजंस हमारे पास सामने पहले ही आ गए कि MongoDB के टाइम पर जेसन को यूज ना करके बीसन क्यों यूज किया गया या बीसन क्यों बनाया MongoDB ने। उसका सबसे पहला रीजन तो यह है कि जो डेटा को हम लोग रिट्राइव करेंगे तब हम लोगों को स्पीड चाहिए, वरना MongoDB कोई क्यों यूज करेगा। जब तक डेटा अगर स्पीडली ना उसको मिले या फिर वो स्पीडली रिट्राइव ना कर पाए तो वो MongoDB यूज नहीं करेगा। तो जेसन उतना स्पीड नहीं दे सकता था, इसलिए बीसन को बनाया गया। देन स्पेस की अगर बात आती है तो जो जेसन होता है वो स्पेस कम कंज्यूम करता है, बट जो आपका बीसन होता है वो स्पेस को ज़्यादा कंज्यूम करता है, क्योंकि हर चीज़ के कुछ ना कुछ ड्रॉबैक्स होते हैं। तो यहाँ भी कुछ ड्रॉबैक है कि ये जो बीसन है वो स्पेस को ज़्यादा कंज्यूम करता है। बट जेसन को मेनली बनाया किसके लिए गया था, सिर्फ और सिर्फ डेटा ट्रांसफर करने के लिए। तो उसको स्टोर करके रखना मतलब कि आप बहुत ज़्यादा डेटा, बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंट स्टोर करके रख रहे हो।
तो बीसन को बनाया गया और बीसन सिर्फ और सिर्फ डेटा स्टोरेज के लिए यूज किया जाता है और किसी चीज के लिए यूज नहीं किया जा रहा है। फिर बात करते हैं एनकोडिंग टेक्निक या डिकोडिंग टेक्निक्स की, तो जेसन में कोई भी एनकोडिंग या डिकोडिंग पॉसिबल नहीं है, वेयर एज यहाँ पर बीसन में एनकोडिंग और डिकोडिंग की फास्ट टेक्निक्स अवेलेबल है। फिर बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स की, तो जब आप जेसन में डेटा स्टोर करते हो तो आपका डेटा जो है की और वैल्यू के पेयर में जाता है, ओके। वेयर एज बीसन में जब हम लोग डेटा स्टोर करते हैं तो दिखता तो हमको की एंड वैल्यू के पेयर में ही है, बट जो डेटा स्टोर होता है वो इस तरीके से स्टोर किया जाता है कि उसको स्टोर करना या उसको ट्रेवर्स करना काफी ज्यादा स्पीड और काफी ज्यादा फास्ट हो जाता है और डेटा जो है वो लाइट वेट डेटा रहता है जब भी आप ट्रांसफर भी करते हो उस केस में। सो गाइस बीसन को बनाए जाने के काफी सारे रीजंस थे MongoDB के पास, इसीलिए बीसन बनाया गया ताकि हम लोग स्पीड बढ़ा सके, डेटाबेस की स्पीड बढ़ा सके। अब लास्ट एक वीडियो में हमने बात की थी कि हम जब मर्न स्टैक की बात करते हैं या मीन स्टैक की बात करते हैं तब हम लोग MongoDB को यूज करते हैं। तो जो भी नोड डेवलपर्स होते हैं, नोड जेएस डेवलपर्स होते हैं, वो मैंडेटरी MongoDB को ही प्रेफर करते हैं। सो गाइस ऐसी बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज है, जैसे अगर मैं बात करूँ कि एग्जांपल फेसबुक की, तो फेसबुक भी क्या करता है अपने बैकएंड में MongoDB को यूज करता है सो दैट कि उनकी जो डेटा रिट्राइविंग स्पीड है वो तेज हो जाए। तो आपके पास करियर ऑप्शंस बहुत सारे हैं कि अगर आप MongoDB को सीखते हैं अलॉन्ग विथ नोड जेएस तो आपको एज अ बैकएंड डेवलपर बहुत एक अच्छा हाइक मिल सकता है। सो आई होप गाइस ये कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि MongoDB एक्चुअली क्या है और MongoDB का एक रियल लाइफ एग्जांपल कैसे वर्क करता है। That's it for this video, thank you so much for watching.